प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने कहा है कि पार्टी कांगड़ा और हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के लिए जल्द ही उम्मीदवार घोषित करेगी। प्रतिभा सिंह ने आज शिमला में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि इन दोनों लोकसभा सीटों पर पार्टी द्वारा उम्मीदवारों को लेकर करवाए गए सर्वे की रिपोर्ट पार्टी हाईकमान को दे दी गई है और जल्द ही जीतने वाले उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतार दिए जाएँगे। प्रतिभा सिंह ने विक्रमादित्य सिंह को मंडी संसदीय क्षेत्र से पार्टी उम्मीदवार बनाए जाने पर कहा कि कांग्रेस को पहले भी इस संसदीय क्षेत्र के लोगों का आशीर्वाद मिलता रहा है और इस बार भी ये आशीर्वाद मिलेगा। प्रतिभा सिंह ने भाजपा के संकल्प पत्र को चुनावी जुमला करार दिया और कहा कि इससे पहले भी दो चुनावों में भाजपा के लोग बेरोजगारी और महँगाई को लेकर वायदे कर चुके हैं, जो आज दिन तक पूरे नहीं हुए हैं। उन्होंने कहा कि देश के लोग समझदार हैं और सब जानते हैं कि किसे वोट देना है। ज़्यादा जानकारी के लिए हम रुख करेंगे न्यूज़ रूम सहयोगी प्रियंका गौतम जी की ओर। प्रियंका, राज्यसभा चुनाव के समय से ही कांग्रेस असमंजस की स्थिति में दिख रही है। लोकसभा चुनावों की बात करें तो अभी भी कांग्रेस की चार सीटों में से केवल दो ही सीटों पर उम्मीदवार घोषित हुए हैं। कांग्रेस की इस समय किस तरह की अनिर्णय की स्थिति बनती हुई दिख रही है?
जी अंशुल, बिल्कुल कांग्रेस जो है असमंजस की स्थिति में तो राज्यसभा के जब चुनाव हुए थे उसी समय से नजर आ रही है। जिस प्रकार जो है क्रॉस वोटिंग हुई उसके बाद कांग्रेस के जो विधायक थे उन्होंने इस्तीफों की झड़ी लगा दी, तभी से कांग्रेस असमंजस की स्थिति में है। और साथ में जो है बात करें लोकसभा चुनावों की, तो लोकसभा चुनावों के जो प्रत्याशी है उनके नामों का जो निर्णय लेना था उसको लेकर भी कांग्रेस काफी लेट लतीफी करती हुई नजर आ रही है। हालाँकि दो सीटों पर जो है उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई है, विक्रमादित्य सिंह मंडी से और शिमला संसदीय सीट से सुल्तानपुरी, केडी सुल्तानपुरी के जो बेटे हैं वो विनोद सुल्तानपुरी जो है उनका नाम जो है वो घोषित हुआ है।
जी।
इसके साथ बात करें उपचुनाव जो कि होने हैं हिमाचल प्रदेश में, उपचुनावों में जो है काफी दिलचस्प जो है वो मुकाबला रहने वाला है, क्योंकि जो छह विधायक कांग्रेस से इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हुए हैं उन छह के छह विधायकों को जो है भाजपा की तरफ से चुनावी मैदान में उतार दिया गया है और छह के छह विधायक चुनावी रण में पूरी तरह से डट चुके हैं। इधर कांग्रेस की तरफ से फिलहाल जो है नामों की सूची उपचुनाव को लेकर जारी नहीं की गई है। दो लोकसभा सीटों को लेकर भी फिलहाल कोई भी प्रत्याशी फाइनलाइज नहीं हुआ है।
जी।
कांग्रेस काफी लंबा समय लेते हुए जो है वो नजर आ रही है। कांग्रेस के लिए प्रत्याशियों के नाम घोषित करना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि उनके जिताऊ जो उम्मीदवार थे वो पहले ही भाजपा में शामिल हो चुके हैं, जो कि 2022 में इलेक्ट होकर कांग्रेस की, के सीट से उम्मीदवार थे।
जी।
अब जो है हालाँकि जो उम्मीदवार है, कार्यकर्ता है, उनकी जो सूची है वो काफी लंबी है, लेकिन कांग्रेस से जब इस बारे में सवाल पूछा जाता है तो कांग्रेस का कहना है कि वो जिताऊ उम्मीदवार को जो है वो फील्ड में उतारना चाहती है, इसलिए कांग्रेस अपना पूरा वक्त ले रही है। वही वक्त की बात करें तो ज्यादा लंबा वक्त जो है कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं मुश्किलें जरूर बढ़ा सकता है, क्योंकि एक लंबे समय से भाजपा अपने प्रत्याशियों के नाम घोषित कर चुकी है, बात चाहे लोकसभा की हो या फिर विधानसभा के उपचुनावों की। तो तमाम जो भाजपा के जो कार्य कार्यकर्ता है वो तैयारियों में जुटे हैं, प्रत्याशी है वो पूरी तरह से जो है चुनावी रण में उतर गए हैं और पुरजोर तरीके से जो है चुनावी रैलियां कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं, जनता के बीच जा रहे हैं, तमाम मुद्दे उठा रहे हैं।
जी।
वहीं बात अगर मंडी संसदीय क्षेत्र की करें तो विक्रमादित्य सिंह जिन्हें यहां से टिकट मिला, वो पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया पर हालांकि कंगना रनौत को लेकर काफी बार जो है वो जुबानी हमला करते हुए जरूर नजर आए और अब देखना होगा कि जब चुनावी रण में ये डटते हैं तो किस तरह के मुद्दों को लेकर जो है वो आगे बढ़ेंगे।
जी। जी। जी।
वहीं विनोद सुल्तानपुरी की बात करें तो छह बार के लगातार सांसद रहे हैं उनके पिताजी जो है केडी सुल्तानपुरी, तो वर्चस्व काफी ज्यादा है। वही जो विनोद सुल्तानपुरी है, तीन बार उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा है। पहली बार जब चुनाव लड़ा तो 24 मत, मात्र 24 मतों से उन्हें हार मिली थी।
जी।
दूसरी बार 442 मत से वो हारे थे। तो ये कह सकते हैं कुल मिलाकर कि जनता में पैठ जरूर है विनोद सुल्तानपुरी की, लेकिन जब सांसद की बात आती है तो एक लंबा और एक लंबा चौड़ा और बड़ा क्षेत्र जो है वो कवर करना होता है। तो देखना होगा कि उनके पिताजी की जो पृष्ठभूमि है उसका फायदा उन्हें यहाँ मिलता है या नहीं। तो कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि कांग्रेस को ज्यादा लंबा समय जो है सूची को जारी करने में नहीं लगाना चाहिए।
जी।
अब जल्दी से जल्दी जो है अपनी सूची जारी करनी चाहिए ताकि उनके भी जो प्रत्याशी है वो फील्ड में उतरे और अपनी चुनावी रण को जो है, चुनावी रणभेरी की शुरुआत वो करें। अंशुल।
जी।